हेलो ट्रेडर्स, candlestick pattern की एक और वीडियो में आपको स्वागत है। ये वीडियो बाकी वीडियो से काफ़ी ज़्यादा यूनिक होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने हैमर वर्सेस Shooting Star इन दोनों ही candlestick पैटर्न्स का डिटेल में कंपैरिजन किया है। साथ में ही मैंने कुछ लाइव चार्ट एग्जांपल्स भी इंक्लूड किए हैं, जिसमें आपको हैमर और Shooting Star बाकायदा जहाँ पे इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है वहाँ पे इनको प्रॉपर तरीके से दिखाया गया है। तो वीडियो को एंड तक देखना काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। तो सबसे पहले इनका अपीयरेंस से कंपेयर करते हैं। देखिए अपीयरेंस में जो आपको हैमर candlestick pattern देखने को मिलेगा वो आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। ये candlestick pattern एक बुलिश candlestick pattern होता है जो कि अपने एक downtrend के ख़त्म होने के बाद में बनता है। इसमें क्या कुछ इस तरह से एक छोटी सी ग्रीन कलर की या फिर कभी-कभी रेड कलर की इनकी छोटी सी एक इस तरह से बॉडी होती है। इसके साथ में एक बहुत लंबी सी एक लोअर बिक देखने को मिलेगी। अपर बिक कभी-कभी होती भी है और कभी-कभी ना के बराबर होती है। तो इस तरह से आपको हैमर candlestick pattern आपको downtrend के बाद में देखने को मिलता है। एंड बात करें Shooting Star की, तो Shooting Star candlestick pattern बिल्कुल हैमर के अपोजिट आपको देखने को मिलता है। Shooting Star एक अपने uptrend के एंड के बाद में बनता है। जैसे ही एक uptrend इस तरह से ख़त्म होता है तो वैसे ही आपको अगर Shooting Star देखने को मिलता है तो आपके लिए एक बेरिश ट्रेंड ये बताता है। इसमें क्या होता है, इसमें भी सेम आपको एक स्मॉल रियल बॉडी होती है जो कि छोटी सी आपको देखने को मिलेगी। जहाँ तक होगी आपको रेड कलर की मिलती है तो ज़्यादा इफेक्टिव होती है, कभी कभी ग्रीन कलर की भी देखने को मिल जाती है। इस तरह से आपको रेड कलर की एक छोटी सी बॉडी दिखेगी। इसकी आपको लॉन्ग अपर बिक देखने को मिलेगी, बट लोअर बिक आपको ना के बराबर देखने को मिलेगी। नेक्स्ट is interpretation. इसका मतलब क्या होता है, ये basically candlestick pattern hammer and Shooting Star के पीछे की क्या साइकोलॉजी होती है उसको बताती है। इसका क्या मतलब होता है, जैसे पहले हम लोग हैमर की बात करें तो हैमर्स में ये क्या बताते हैं, जो कैंडल बनती है उसका क्या मीनिंग होता है। इसमें क्या होता है, जैसे ही सेलर्स जो होते हैं मार्केट को डाउन लाने का ट्राई कर रहे होते हैं, लेकिन क्या होता है एक पॉइंट आता है जिसको हम लोग सपोर्ट बोलते हैं। सपोर्ट पे बहुत सारे बायर्स आ जाते हैं, उनका वॉल्यूम थोड़ा ज़्यादा हो जाता है तो वो प्राइस को एकदम से ऊपर ले जाने लगते हैं। तो वो क्या होता है, सेलर्स के ऊपर डोमिनेट करते हैं और कुछ इस तरह से हैमर जैसा कैंडल आपको देखने को मिल जाता है। तो ये आपको बुलिश रिवर्सल का सिग्नल देता है कि यहाँ से आप मार्केट बुलिश हो सकता है, तो आप अपनी बाइंग के साइड की एंट्री बना सकते हैं। इसका जस्ट अपोजिट है Shooting Star. Shooting stars में क्या होता है, Shooting Star candlestick pattern में क्या होता है, बायर्स जो है मार्केट को जैसे कि ऊपर ले जा रहे होते हैं, लेकिन क्या होता है एक पॉइंट आता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेसिस्टेंस लेवल। वहाँ पे क्या होता है, पहले से ही सेलर्स के ऑर्डर्स लगे होते हैं तो वो एग्जीक्यूट होना स्टार्ट करते हैं। सेलर्स के ऑर्डर्स इतने ज़्यादा वॉल्यूम होता है कि वो जो है मार्केट को डाउन लाना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, इस केस में जो है सेलर्स जो है बायर्स पे डोमिनेट करते हैं और प्राइस को नीचे लाते हैं। तो इस तरह से आपको Shooting Star फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। ये आपको निगेटिव ट्रेंड की तरफ इंडिकेट करता है, ये बताता है कि यहाँ से भाई बेरिश ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है, तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं।
Next is identifying hammer and shooting star. देखिए हैमर और Shooting Star को आपको देखना कहाँ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कहीं पे भी आपको हैमर या Shooting Star को ट्रेड नहीं करना है, इसके लिए स्पेसिफिक जगह हैं। वो क्या मैंने पहले आपको थोड़ा बताया है, ये जो हैमर होता है वो आपके एक downtrend के बाद में ये आपको मिलना चाहिए और होना कहाँ पे चाहिए, आपके सपोर्ट लेवल के पास। तो बेहद अच्छी तरीके से ये वर्क करता है। इसके बाद जो Shooting Star होता है, Shooting Star आपको एक uptrend अच्छा सा होना चाहिए। uptrend के बाद में जब ट्रेंड वहाँ पे थोड़ा सा पॉज ले, वहाँ पे आपको Shooting Star अगर देखने को मिलता है तो वो आपको बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी देता है निगेटिव ट्रेंड के लिए। तो वहाँ पे आप रेसिस्टेंस लेवल के पास में अगर Shooting Star बनता है तो आप वहाँ पे अग्रेसिव सेलिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कंफर्मेशन। कंफर्मेशन बेसिकली क्या होता है, ये आपको एक ट्रेड के लिए आपको लेनी है या नहीं लेनी है उसके लिए एक अच्छा सा आपको एक डिसीजन लेने में हेल्प करता है। कंफर्मेशन का क्या मतलब होता है, देखिए जैसे ही आपको हैमर फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है अपने सपोर्ट लेवल के पास, तो हैमर के साथ में आपको एंट्री नहीं लेनी है। इसको डिटेल में एंट्री कहाँ पे लेनी है वो मैं आपको नेक्स्ट बताने वाला हूँ, लेकिन उसको समझ लीजिए कहाँ पे कंफर्मेशन होता है। जैसे ही आपको हैमर कैंडल बन जाती है तो हैमर कैंडल के बाद में एक बुलिश ग्रीन कैंडल बननी चाहिए जो हैमर के जस्ट बाद बनेगी, जिसका जो क्लोजिंग होगा वो हैमर के ऊपर होना चाहिए। तो वो आपको ग्रीन कलर की बनती है, तो वो आपको एक इंडिकेट करती है कि बाइंग प्रेशर अच्छा खासा बना हुआ है। क्या होता है देखिए, कभी-कभी हैमर बनता है तो फॉल्स हैमर भी होता है, क्योंकि वहाँ पे बायर्स तो आते हैं बट सेलर नेक्स्ट कैंडल में सेलर्स का वॉल्यूम ज़्यादा देखने को मिलता है, तो वहाँ पे ट्रेंड रिवर्स हो जाता है। ठीक है, जिस तरह से फ्लो कर रहा होता है उसी तरह चलने लगता है। तो वहाँ पर आपको ये जो कन्फर्मेशन रहता है, कन्फर्मेशन कैंडल आपको जो है ट्रैप होने से बचाता है। तो कंफर्मेशन कैंडल का वेट जरूर करना होता है। Shooting Star के केस में क्या होगा, Shooting Star कैंडल जैसे ही बनता है उसके बाद में आपको एक बड़ा सा एक आपको रेड कलर का यहाँ पे निगेटिव कैंडल देखने को मिलना चाहिए। ये अगर कैंडल देखने को मिलता है तो आपको वहाँ पे बताता है कि सेलिंग प्रेशर ऑब्वियसली ये ट्रू प्रेशर है और यहाँ पे आप ट्रैप नहीं होने वाले हैं। मोस्ट ऑफ द चांस ऐसा ही होता है और इसकी एक्यूरेसी आपको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट देखने को मिल जाती है अगर आप कंफर्मेशन के साथ में ट्रेड करते हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट है how to trade. Trade कैसे करना है, सबसे पहले सीखते हैं हैमर को। हैमर को कैसे ट्रेड करना है, फर्स्ट पॉइंट आप देखिए, इसमें क्या है कि अगर आपका हैमर ठीक से बना ही नहीं तो ट्रेड कहाँ से करेंगे, तो इसलिए वेट करिएगा, जब हैमर अच्छी तरह से फॉर्म हो जाए सपोर्ट लेवल पे तो आप वहाँ पे ट्रेड बनाने का सोच सकते हैं। उसके बाद में आपको देखना है कंफर्मेशन कैंडल। कंफर्मेशन कैंडल उन लोग के लिए जो थोड़े अग्रेसिव ट्रेडर्स नहीं है। अग्रेसिव ट्रेडर होगा तो वो क्या करेगा, एंट्री जो है हैमर बनने के बाद तुरंत ही ले लेगा, वो पॉज-, अपना पॉजिटिव, अ, ट्रेंड के लिए एंट्री बना लेगा। लेकिन जो कंजर्वेटिव ट्रेडर्स हैं वहाँ पे वो क्या करते हैं, वेट करते हैं थोड़ा सा, वो कंफर्मेशन कैंडल का वेट करने के बाद में थोड़ा सा उसके बाद में ट्रेड बनाते हैं और तो इस तरह से उनकी ट्रेड जो है एक्यूरेट होने के चांसेस थोड़े बन जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा कंफर्मेशन कैंडल हमें बन चुका होता है। इसके बाद में स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है, स्टॉप लॉस आपको हैमर कैंडल के लो के साथ में रखना है। तो इस तरह से आप, अ, हैमर का लो जो है वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। टारगेट की अगर आप रखते हैं तो आप यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल को यूज़ कर सकते हैं, अपना प्रीवियस असिस्टेंस का यूज़ कर सकते हैं, और अगर उसके अलावा अगर नहीं भी इनका यूज़ करते हैं तो वन इस टू टू और वन इस टू थ्री तक का आप टारगेट पॉइंट यहाँ पे रख सकते हैं। तो चलिए पहले आप एक लाइव चार्ट एग्जांपल देख सकते हैं। ये सन फार्मा का वीकली चार्ट है, यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे चार्ट यहाँ पे लिया गया है। यहाँ पे आप देखिए इसका जो एस वन आपको दिख रहा है ये आपका सपोर्ट वन है। तो यहाँ पे देखिए कितना प्यारा सा ग्रीन कलर का हैमर बना है और आप देखिए प्रीवियस जो स्विंग रही है इसकी downtrend की फॉलो किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मूविंग एवरेज का यूज़ किया गया है, साथ में वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं वॉल्यूम का यूज़ किया है एंड आर एस I भी यूज़ किया है। जो प्रॉपरली मैं सेटअप यूज़ करता हूँ वही इसमें आपको दिखाया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एस वन जो आपका सपोर्ट है यहाँ पे अच्छा सा हैमर फॉर्म हुआ और हैमर के बाद में यहाँ पे देखिए कंफर्मेशन कैंडल आपको अच्छी सी नहीं मिली, तो यहाँ पे जो है वेट करना चाहिए। कंफर्मेशन कैंडल यहाँ पे नहीं मिली, कंफर्मेशन कैंडल आपको सेकंड मिली है। एक हैमर हो गया, दूसरी ये रेड कलर की जो डॉजी टाइप की कैंडल बनी है, थर्ड आपकी देखिए कंफर्मेशन कैंडल, इसके साथ में एंट्री, और आप देखिए कितना अच्छा सा यहाँ पे टारगेट नज़र आया है। थोड़ा बीच में इसने पॉज भी लिया है बट आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है। तो यहाँ पे दो टाइप के ट्रेडर्स आते हैं, एक एग्रेसिव वाले और दूसरे कंजर्वेटिव। एग्रेसिव वाले ने तुरंत हैमर के बाद में एंट्री बनाई होगी तो उसको ईजिली थोड़ी ही दो वीक में लगभग अपना अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला होगा। लेकिन कंजर्वेटिव वाले में थोड़ा सा वेट ज़्यादा करना पड़ा बट टारगेट उसमें भी देखने को अच्छा सा मिला है। ओके, तो इस तरह से Hammer Candlestick Pattern आपने अच्छे से सीख लिया होगा। अब बात करते हैं shooting star candlestick pattern को कैसे ट्रेड करना है। देखिए shooting star candlestick pattern को भी आपको वेट करना है कि वो अच्छे से बन जाए, उसके बाद में ट्रेड करें। कंफर्मेशन कैंडल देखना है, इसके बाद में एंट्री आपको बनानी है। दो तरह के ट्रेडर्स होते हैं, जैसा कि हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया है, एग्रेसिव और दूसरा कंजर्वेटिव। एग्रेसिव जो ट्रेडर्स हैं वो Shooting Star बनने के साथ में ही आप कैंडल बना सकते हैं। दूसरा कंजर्वेटिव है तो थोड़ा एक कंफर्मेशन कैंडल का वेट करेंगे, उसके बाद में बनाएंगे। इसमें आपको stop loss shooting star candles के हाई के ऊपर बनाना है और आपका जो टारगेट रहेगा वो one is to two, one is to three तक का टारगेट आप इस तरह से प्लान कर सकते हैं। तो चलिए एक रफ चार्ट पे हम लोग थोड़ा इसको डीप में समझ लेते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से जब हमारे रेसिस्टेंस लेवल के पास में ये Shooting Star बन जाए, इसके बाद में आपको दो तरह से ट्रेड बनानी है, एक एग्रेसिव दूसरा कंजर्वेटिव। एग्रेसिव है तो Shooting Star के जो लो है उसके साथ में एंट्री बना सकते हैं, स्टॉप लॉस Shooting Star के हाई के साथ में बनेगा, है ना। और जो कंजर्वेटिव है उन वो कंफर्मेशन कैंडल का इस तरह से वेट करेंगे और उसके बाद में एंट्री बनाएंगे और टारगेट आपको one is to two, one is to three तक का प्लान करना है। तो चलिए एक लाइव चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे निफ्टी 50 लिया हुआ है जिसमें फाइव फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है। यहाँ पे आप देखेंगे तो फर्स्ट वाला ये देखिए, यहाँ पे ट्रेंड तो निगेटिव था थोड़ा सा, बट यहाँ पे जी स्विंग जो है पॉजिटिव स्विंग बनाया। पॉजिटिव स्विंग के बाद में आप देख सकते हैं अपना एक रेसिस्टेंस लेवल था, वहाँ पे एक अच्छा सा Shooting Star बनाया। Shooting Star थोड़ा सा लेट है यहाँ पे, बट ये वाला बहुत अच्छा सा यहाँ पे देख सकते हैं कितना बढ़िया सा यहाँ पे टारगेट अचीव करवाया, स्विंग दिया है। इसके बाद में जिस तरह से हम लोगों ने डिस्कस किया वो कहाँ पे बनाया वो आप देख सकते हैं। ये एक जब यहाँ से रिवर्स होके गया है रेसिस्टेंस लेवल वन के पास, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक Shooting Star देखने को मिलेगा जो कि वन टू थ्री ये वाला यहाँ पे देख सकते हैं, ये Shooting Star बना और इसके बाद में बढ़िया सी कंफर्मेशन कैंडल और आपका ये टारगेट यहाँ पे अचीव होता हुआ देखने को मिला। अब इसके बाद में जैसे कि हम लोगों ने Shooting Star Hammer दोनों को ही ट्रेड कैसे करना वो सीख लिया। अब इसके बाद में कुछ एडिशनल पॉइंट्स हैं जिनको कंसीडर किया जा सकता है ट्रेडिंग के दौरान। इसमें सबसे पहले क्या है, वॉल्यूम एनालिसिस। वॉल्यूम एनालिसिस जैसा कि मैंने आपको चार्ट पे दिखाया तो वहाँ पे आपको वॉल्यूम दिख रहा है। वॉल्यूम को कैसे, अगर आप नहीं जानते कैसे आपको देखना है, कैसे ट्रेड करना है, तो आप कमेंट करना, मैं उस पर वीडियो, एक डिटेल वीडियो में आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा। लेकिन फिलहाल आपको क्या देखना है, वॉल्यूम देखना है। दूसरा आपको यहाँ पे ट्रेंड देखना है, बेसिकली ट्रेंड किस तरह का है, बुलिश है या फिर बेयरिश है, तो वो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहता है। इसके बाद में आप इंडिकेटर्स यूज़ कर सकते हैं, मूविंग एवरेज, आरएसआई, जो कि मैं बेसिकली मैं खुद यूज़ करता हूँ। और तो इस तरह से आप यूज़ करके आप जो है एक एडिशनल कंफर्मेशन ले सकते हैं कि आपको ट्रेड करना है या नहीं, तो वो आपको एक्यूरेट ट्रेड दिलाने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट आता है कॉमन पिटफॉल्स। ये क्या होता है, बेसिकली गलतियां होती हैं जो हम लोग करते हैं ट्रेडिंग के दौरान। इन दोनों पैटर्न्स को देखने के टाइम हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली कभी-कभी ट्रेंड को इग्नोर कर देते हैं। जैसे कि अगर हैमर हमें ट्रेड करना है तो हमारे लिए प्रीवियस ट्रेंड क्या होना चाहिए, नेगेटिव है ना कि downtrend होना चाहिए। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि ट्रेंड को देखते ही नहीं, बस हैमर बना तो ट्रेड ले लिया। तो वहाँ पर आपको ये यहाँ पे आपका फॉल हो सकता है या फिर आपको लॉस हो सकता है, स्टॉप लॉस हंट हो सकता है, क्योंकि आपने ट्रेंड देखा ही नहीं और आपने ट्रेड बना दिया। दूसरा होता है ओवर ट्रेडिंग। ओवर ट्रेडिंग कैसे होता है कि अगर आपने एक बार आपका ट्रेड गलत हो गया तो आप क्या करते हैं, भाई ये वाला जो लॉस हुआ है ना इसको रिकवर कर लें। तो उस लॉस रिकवर करने के चक्कर में क्या होता है, आप ओवर ट्रेड लेते हैं, ट्रेड पे ट्रेड लेते रहते हैं। उसमें क्या होता है, पहला तो आपका ब्रोकरेज जाता है और दूसरा आपको लॉस होता है। तो आपका एक at the end of the day आपका जो लॉस होता है बहुत ह्यूज अमाउंट में हो जाता है। यहाँ पे आपकी साइकोलॉजी फिर गड़बड़ हो जाती है, आपका माइंड ख़राब होने लगता है। इसके अलावा होता है आपका एक फेलियर टू मैनेज रिस्क। ये क्या होता है, आपको रिस्क मैनेज करना होता है। देखिए जैसे अब आप बिजनेस करते हैं ना, तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी आप लगाइए कि आपको दिन का कितना आपको लॉस लेना है और कितना टारगेट लेना है। दोनों ही अगर आप चीज़ें मैनेज करके चलेंगे तो आप ना तो ओवर ट्रेडिंग करेंगे। जैसे कि अगर आपको डिसाइड कर लिया दिन में दो ट्रेड लेना है, एक ट्रेड लेना है, तीन ट्रेड लेना है, तो आप उनमें कैपिटल डिसाइड कर लीजिए कि भाई मेरे को दस हज़ार का लॉस लेना है, पाँच हज़ार का लेना है, दो हज़ार का लेना है ना, पर ट्रेड हज़ार रुपये का लॉस लेना है। तो इस तरह से डिसाइड करके चलेंगे तो आप यहाँ पे कॉमन पिटफॉल्स को अवॉइड कर सकते हैं। नहीं तो आपको क्या होता है, अगर आप रिस्क मैनेज करने में फेल हो गए तो आप धीरे-धीरे पूरा ट्रेडिंग का जो कैपिटल होगा उसको आप एकदम से हवा हवा कर देंगे तो वो आपको फिर कुछ नहीं बचने वाला। तो यहाँ पे इन इन पॉइंट्स को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट चार्ट है निफ्टी फिफ्टी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हैं पॉजिटिव ट्रेंड, थोड़ा सा साइडवेज, उसके बाद में Shooting Star और एक बढ़िया सा downtrend. Next chart है बैंक निफ्टी के, जो कि काफ़ी ट्रेडर्स का फेवरेट इंस्ट्रूमेंट है और यहाँ पे बहुत सारे लोग ट्रेड करते हैं, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा रहता है और बहुत अच्छे अच्छे मूव देखने को मिलता है। यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट लेवल पे आपको हैमर मिला है, लेकिन इस बार हैमर का कलर जो है वो ग्रीन नहीं है, यहाँ पे हैमर का कलर रेड है। तो रेड हैमर मिला और उसके बाद में देखिए पहला जो ट्रेंड था downtrend था, रेड हैमर बना और आप ट्रेंड देखिए कितना अच्छे से आपको टारगेट मिला है। टारगेट आपको one is to two, one is to three का रखना था, बट यहाँ पे देखिए एक ह्यूज टारगेट मिला है। तो इस तरह से आप छोटे टारगेट्स को प्लान करके फिर स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए बड़े टारगेट भी अचीव कर लेते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपने देखा। सो फाइनली ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने हैमर वर्सेस Shooting Star को डिटेल में सीखा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कंटेंट लाता रहता हूँ। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.